इसमें ग्रह प्रवेश का महत्व बहुत है घर को मंदिर की संग्या दी जाती है हिंदु धर में गर में विना पूजा पाट के प्रवेश करना वर्जित माना गया है इसमें ग्रह शांती की पूजा हो दशु दिखपाल रक्षपाल ग्राम देथा और स्थान देथा की पूजा करके ही नूतन घर में प्रवेश करना चाहिए तबी घर में मालक्षमी का वास होता है ऐसे में आज याने की तीन में मंगलवार के दिन अक्षर तित्या की अद्धी पावन सुगम तिति है इस सुप तिति को सुप और वंगलिक कार्यों के करने के लिए उत्तम फलदाई और विलक्षन माना जाता है इस दिन भूमी पूझन और ग्रह प्रविश शे लेकर मुंडन तिलक विवा तक के सभी संसकार किये जा सकते हैं ऐसे में यदि ग्रह प्रविश करने जा रहे हैं तो इन बातों का विशेज ध्यान रखना चाहिए शुब मूरत में ही ग्रह प्रविश समंदी पूझा का आरम और अंध होना चाहिए ग्रह को पूल मालाओं से सुसजित करके मुख्य द्वार पर आम के पत्तों का वंदरवार बना कर सजा देना चाहिए घर के इसान कोन पर पूझा के लिए आवशकता अनुसार चोके स्थापित करके उस पर न ग्रह दसो दिखपाल, रक्षपाल, ग्राम देवतास्तान, देवता आदी को विधिवत स्थान देकर ग्रह सवामी का ग्रह सवामीनी के साथ पूझा करना चाहिए मुख्यद्वार पर दोनों और जिल भरे कल्श पर दिपक जला कर रखना चाहिए सुहागिन के साथ कन्य और गाय की पूजा करके दाया पैर पहले अंदर करके प्रवेश करना चाहिए मुख्यद्वार के बाद रसोई घर की पूजा जरूर कराई जाए इसलिए रसोई घर में सारूफ पर थम दूद उबालना या दूद से जुड़ा पक्वान बनाया जाना शुब माना जाता है इसलिए चूले पर खीर बनाई जाती है घराज स्वामी घराज प्रवेश की पूजा के उपरान सत्य नारंड ब्रत कथा जरूर सुने नेविदी विधान से पूजा आरजना करने के बाद इस चूप मित्रों के साथ प्रशाद वित्रन किया जाए ऐसा करने से आपको खर में सुख शांती प्रदान होगी और सभी काम अच्छे से होंगी अगर आपको हमारी जानकर एच्छी लगी हो तो कमेंट करके जबर बताए वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और हमारे आने वाले वीडियो के ब्रेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बराए घंदवाना ना भूलें